बच्छो ये क्लास 12 के लिए differentiation का question है चलिए इसको देखते हैं किस तरह से solve करेंगे हम लोग ठीक है बच्छो आप देखे क्लास 12 का question है differentiation का इसको देखते हैं हम लोग किस तरह से solve करेंगे अर देंगे बच्छो यहां पर फिस्टफं हमें गिवन है एक सिक्वयर टू स्काय सॉइस्ट उस्टाइं आसी पाव ऑपर सीद्य में यहां पर बच्छो को वाइस विदिया हुआ है यह वाइक स्ट्वार्श स्कॉर्ट उसकोर लूट अव यह स्कॉर रूट अवा संवर्स A raise to the power cos inverse 3 then we have to prove that हमको prove करना है dy by dx is equals to minus y by x यह हमको prove करना है तो देखिए बच्छों, first of all हम इसमें क्या करते हैं यहाँ हमको यह prove करना है यह differentiation का question है हमें x equal to square root of A sine inverse 3 दिया हुआ है y equals to square root of A raise to the power cos inverse 3 दिया है we have to prove that dy by dx is equal to minus y by x हमको यह prove करना है ठीक है बच्छों चलिए हम इसको देखते हैं किस तरह से solve करेंगे हम सबसे पहले इस question को solve करने के लिए बच्छों x और y दोनों को multiply कर लेते हैं तो देखे x.y हमने किया तो x की value हमारे पास किती है तो x की value हमारे पास है ओके फिर dot फिर हमारे पास बच्छों यहां पर दूसरी value क्या है दूसरी value हमारे पास है a cos a a raise to the power cos inverse t ठीक है बच्छों अब देखे यह भी square root में है यह भी square root में हम कैस को ऐसे लिए सकते हैं x.y square root square root of a sin inverse p dot a cos inverse p बच्छों class 9 से हम लोग इसा पढ़ते आ रहे हैं कि अगर base same होता है तो powers क्या होती है add हुजाती है जैसे कि हमारे पास कहीं पर है a raise to the power x f dot a raise to the power y है तो हम कहा लिए सकते है a raise to the power x plus y if base is same यहाँ पर base same है powers क्या हो जाएंगी add हो जाएंगी तो बच्छों अब इसके आगे देखो हमें लिखा x dot y square root यहाँ पर base same है a raise to the power powers क्या हो जाएंगी add हो जाएंगी sin inverse t plus cos inverse t ठीक है बच्छों हमने यह कर लिया अब बच्छों एक चीज है प्रॉपर्टी है यह सब हम लोग जानते हैं कि अगर हमारे पास sin inverse of x plus cos inverse of x है तो इसकी value क्या हो दिया है phi by 2 तो ठीक उसी तरह से यहाँ पर t है sin inverse cos inverse तो हमारे पास sin inverse t plus cos inverse t की जगे पे हम क्या रख सकते हैं बच्छों what we will put here we will put pi by 2 in place of sin inverse 3 plus cos inverse t तो देखते हैं बच्छों हम लोग इसकी जानते हैं x dot y square root of square root of a raised to the power pi by 2 is that clear अब बच्छों इसको देखिए हम लोग इसको और क्या करेंगे यहाँ पर आप देखिए हमारे पास x dot y है यहाँ पर square root है हमारे पास ठीके x dot y है square root है हमें differentiate करना है यहाँ पर हमें कहाता देखा नहीं d y y d x दिखाना है d y by d x लाना है तो आप इसको differentiate करेंगे ठीके अब differentiate करने के लिए बच्चों सबसे पहले हम जानते है प्रोडेक्ट टूल हमारे पास क्या होता है वाट इस आप प्रोडेक्ट टूल हम किसे कहते हैं जैसे हमारे पास यहां पर दो फंशन दिये X और Y कोकिए अगर हमें दो फंशन का प्रोडेक्ट टूल करना है तो D U upon D X यहां पर D by D X of U N V U और V हमारे कैसे फंशन है X के फंशन है अब यहां देखे हमने लिखा पहले U को रोका फिर D V by D X किया प्लस फिर V को रोका D U by D X किया बच्चों तो इस तरीके से हमारे पर प्रोडेक्ट टूल लगेगा यह हमारा का प्रोडेक्ट रूल है बच्चों अब इसको देखे हम करते हैं यहां पर सबसे पहले हम इसको डिफ्रेंशेट करेंगे एक्स दी वाइबाई बी एक्स ठीक है बच्चों यह हमें लिखा फिर वाई को रोकेंगे फिर एक्स का करेंगे तो violentought दी एक्स वाइबी एक्स और बच्चों यह देखे यह घंवारे पास यह कॉंस्त Conference का ड़िफ्रेंशेट जो हमता है वह क्या होता है सी यह हमारा इसका डिफ्रेंशेट का होता है 0 हमता है यहां पर हमाले पाइन ग्या गया तो ठीक है आप देखो इसको क्या रिखेंगे x dy by dx plus y dot 1 equals to 0 अब देखे बच्छों हम क्या करेंगे x dy by dx equals to minus y अब देखें dy by dx is equals to minus y by x देखें बच्छों हमको यही चीज़ प्रूफ करने दी हमको यही लाना था minus y by x इस question को बहुत ध्यान से देखें बच्छों हमें दिया था if x equal to a square root of a raise to the power sine inverse 3 and y equals to square root of a raise to the power cos inverse 3 then prove that dy by dx equals to minus y by x हमने क्या किया first of all हमने x और y दोनों को multiply कर लिया दोनों का product किया x dot y लिखा फिर equals to me हमने देखे क्या किया यहां पर equals to me हमने यहां पर लिखा है इन दोनों का product किया है इन दोनों का product क्या है base same होता है powers add हो जाती है यह सब 3 points है इन च्छोटे च्छोटे points है basics है जो हमने class 9 से पढ़ते आ रहे है ठीक है अब यह देखिए function second function तो first function हमने लिखा फिर second function का differentiation किया फिर हमने वी लिखा फिर हमने second function का differentiation किया है बच्छों ठीक है इसको इधर एक बार फिर से देखेजिए product rule यह हमारा क्या है यहाँ पर हमने इस question में product rule लगाया है of differentiation product rule of differentiation ठीक है product rule हमसे क्या कहता है d by dx of u.v अगर हमारे पास है तो first of all u को हमने रोका फिर dv by dx लिखा फिर हमने v को रोका du by dx लिखा ठीक है बच्छों आज हम अब जैसे हमने इस पर differentiation किया तो पहले हमने differentiation लगाया है फिर देखें यह भी हमारा की point है inverse trigonometric pension का formula ठीक है बच्छों पास करकर इस video का बार बार देखिए ओके बच्छों यह देखें differentiation का दूसरा question है हमें दिया है find dy by dx हमें dy by dx find out करना है इस वाइक कोस्टू इस वाइक कोस्टू साइन इंवर्स वन अपॉन स्कॉयर रूट आफ वन प्लस एक्स स्कॉयर देखो इस तरह के क्या करते हैं इस तरह के differentiation को सौल करने के substitution कुछ हमें सब्स्टूशन आपके जैसे हम 1 प्लस x स्कॉयर यहाँ पर हम एक सी जगे 10 ठीटा भी कर सकते हैं एक सी जगे हम कॉड्ट ठीटा भी कर दे तो लेट हम यहाँ पर करते हैं लेट X equal to quad theta ठीक है अब देखे Y cos to sine inverse 1 upon square root of 1 plus quad square theta बचो हमने यहाँ पे यह कर दिया अब देखिए इसको अब हम यहाँ पे क्या देखते है Y cos to sine inverse 1 upon यह कितना हो जाएगा बचो square root of cosic square theta जैसा कि हमने ट्रिक्रोमेटिक में पढ़ा है कि 1 plus quad square theta कितना होता है हमारे पास cosic square theta होता है बचो ठीक है तो Y cos to हमने लिखा sine inverse 1 upon cosic theta यह square root था यह square root में ता cosic theta हो गया Y cos to sine inverse यहाँ पे यह sin theta हो गया sin theta कैसे हो गया बचो ठीक है 1 upon cosic theta को क्या लिख सकते है sin theta लिख सकते है तो वो देखे हमने यहाँ पे लिख दिया है इस तरह से ठीक है अब देखे sin inverse and sin theta क्या होता है inverse trigonometric function में पढ़ा है हमने कि sin inverse of sin x will be equal to x यह in ITF में पढ़ा था हम दोने कि sin inverse sin inverse of sin x what this will give you this will give you x sin inverse of sin x क्या देगा sin inverse of sin x क्या देगा यहाँपे sin inverse sin theta है तो क्या बढएगा theta में जबढ़ाएगा बचो यहाँएब theta आए가ा हमें क्या करना है differentiate करना है with respect to x करना है कि आपर बहुत धहांसे समझना है बचों को हमें theta के respect में differentiate करना है यह देखे घ्या है डी यजए थीटा की डिफ्रेंशेशन नहीं करना है यह दो हम आपर थीटा को हम एक्स के रूप में लिखेंगे टेको हमिने क्या किया था बच्चो यहां पर हमने इस जगे पर इस चीश को दिखिया हमाने लेट क्या था X equal to cot theta तो theta equals to हमाला क्या हो जाएगा cot inverse of X ठीक है तो Y equals to cot inverse of X in place of theta हम यह रख देंगे cot inverse X अब देखें differentiate करते हैं dy by dx equals to dy by dx of cot inverse X ठीक है बच्चोर यह हमने किया अब देखें हम लिखते हैं यहाँ पर dy by dx इसका करेंगे तो minus 1 upon 1 plus X square होता है इसका differentiation ठीक है बच्चोर ठीक है और 10 का हमारा क्या होता है 1 upon 1 plus X square होता है ठीक है इस चीश को समझे बच्चोर बहुत ध्यान से समझे इस बात को इस बात को बच्चोर आप लोग बहुत ध्यान से समझे ठीक है इस बात को बहुत ध्यान से समझे है जैसे हमारा cot inverse x है cot inverse x का differentiation हमारा क्या होता है d by dx of cot inverse x कितना होता है minus 1 upon 1 plus x square तो इसी तरह से d by dx of 10 inverse x हमारा कितना होता है 1 upon 1 plus x square ठीक है इस वीडियो को pause करके बचो आप देखते रहे हैं अच्छे समझ लीजे ठीक है